जय हिंद दोस्तों, आज हम एक नई खुशखबरी और सूचना के साथ उपस्थित हैं। काफ़ी दिनों से बहुत सारे लोग इस तलाश में थे, इस इंतज़ार में थे कि केंद्रीय विद्यालय का एडमिशन कब से शुरू होगा। तो इस बार मैं बता दूं कि मार्च में केंद्रीय विद्यालय का एडमिशन शुरू होने जा रहा है। पिछले वर्ष कोरोना के कारण एडमिशन प्रक्रिया में विलंब हुई थी, जो कि सबको ज्ञात ही है। इस बार एडमिशन के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, आई मीन एडमिशन डेट्स क्या हैं, एलिजिबिलिटी क्या है इसकी, उसके लिए एज क्या चाहिए, कैटेगरी में किस कैटेगरी वाले को एडमिशन मिल पाता है, उनके लिए डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या रिक्वायर्ड हैं, और बहुत सारी चीज़ जो हमारे मन में प्रश्न बनते हैं, उन तमाम प्रश्नों को मैं हल करने की कोशिश करूंगा और आसान तरीके से समझाने की कोशिश भी करूंगा किस तरह से एडमिशन प्रक्रिया पूरी होती है केंद्रीय विद्यालय में। अच्छा, सबसे पहले हम बात करेंगे एज क्राइटेरिया की। जिस वर्ष एडमिशन होना है, यानी अब इस बार वर्ष 2021 की हम बात कर रहे हैं, तो 31 मार्च 2021 तक बच्चे की एज यानी 5 वर्ष कम से कम होनी चाहिए और अधिक से अधिक 7 वर्ष होनी चाहिए class 1 के लिए। अच्छा, याद रख लेना है कि class 1 का एडमिशन जो है वह इसी एज क्राइटेरिया के आधार पर ही किया जाता है, इसमें कोई रिटन टेस्ट नहीं होता है। अच्छा, इसमें हम बात एक और भी कर लेते हैं कैटेगरी वाइज। इनमें कैटेगरी का भी एक कॉलम आता है जिसमें general, OBC, EWS, economic weaker section जिसको हम बोलते हैं, जो आर्थिक रूप से कमज़ोर लोग हैं उनके लिए सिंगल गर्ल चाइल्ड का स्पेशल प्रिविलेज है, यानी एसजीसी का मतलब सिंगल गर्ल चाइल्ड। जिन अभिभावक के सिर्फ एक ही बच्चे हैं वह लड़की ही है, वह इस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है तो वे इस कैटेगरी में आएंगे। SC schedule caste, ST schedule tribe, एक एमपी कोटा भी होता है और एक फिजिकली चैलेंज्ड भी होता है। इन कैटेगरी के आधार पे हम एडमिशन में अपना जगह बना सकते हैं। अब हम बात करेंगे किन किन डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है एडमिशन करने से पहले, हमारे पास कौन कौन से पेपर होने चाहिए ताकि हम एडमिशन प्रक्रिया को पूरा पूरा सफलतापूर्वक पा सकें। तो इसके लिए पहला है birth certificate of child. Competent authority के द्वारा यानी एमसीडी के द्वारा जो बनती है जन्म प्रमाण पत्र, वह बच्चे का होना चाहिए। दूसरा एड्रेस प्रूफ। एड्रेस प्रूफ का मतलब उनके पेरेंट्स का एड्रेस प्रूफ होना चाहिए about two and half kilometre range में, ढाई किलोमीटर रेंज में होना चाहिए। अगर बच्चे का घर थोड़ा सा दूर भी है फिर भी उनके पास वैलिड रेसिडेंस प्रूफ भी होना चाहिए ताकि उस फॉर्म भरने वक्त उसको फुलफिल कर पाएँ। तरीका तो यही है ढाई किलोमीटर रेंज में, लेकिन कभी-कभी लोग कुछ दूर और अधिक भी होते हैं फिर भी फॉर्म भर देते हैं, तो ये लोग एलिजिबल हैं बट उनके कॉलम को उसी हिसाब से सेलेक्ट करना पड़ेगा। सारी प्रक्रिया ऑनलाइन ऑनलाइन ही होती है, इसको ध्यान रखेंगे। अच्छा, ब्लड ग्रुप की भी रिक्वायरमेंट होती है, बहुत सारे विद्यालय में ब्लड ग्रुप की भी डिमांड करते हैं, तो बच्चों का ब्लड ग्रुप पता होना चाहिए।
चौथी बात, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, तीन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ की रिक्वायरमेंट है। Category wise certificate if required, मैंने लिखा भी है कि अगर किसी कैटेगरी का बेनिफिट उठाना चाहते हैं तो उसके लिए उनके कंसर्न में जो सर्टिफिकेट है वो आपको प्रोड्यूस करना होगा, ताकि यह सेटिस्फाई हो पाए कि आप उस कैटेगरी का बेनिफिट उठाना चाहते हैं। एक लास्ट बात और भी समझनी है कि जिस तरह से आपने फॉर्म को फिल किया था ऑनलाइन माध्यम से, उसकी प्रिंट आउट भी आपके पास होनी चाहिए। ठीक है, अब हम बात करेंगे कुछ और महत्वपूर्ण मुद्दों पर। अब सीट्स क्या है, नंबर ऑफ सीट्स की बात करेंगे, पॉसिबिलिटीज़ क्या है, डिस्टेंस और फीस, इनकी भी चर्चा हम करेंगे। मैं आपको बता दूं, class 1 में 40 सीट्स होते हैं एक क्लास में, राइट है ना। और सपोज एक स्कूल में 3 सेक्शन है तो 120 सीट्स हो गए। उस 120 सीट्स में से आपको देखना है कि यह किस तरह से हमारे एडमिशन में नंबर आ पाएंगे, राइट है ना। तो याद रखना है यहाँ पे कि हमें कैटेगरी का चयन अच्छे तरीक़ों से करना है कि हम उस रेंज को फुलफिल कर रहे हैं, उस कैटेगरी में लाई कर रहे हैं, तो उसी हिसाब से उस कॉलम को हम चयन करेंगे। अगर जो जनरल कैंडिडेट है किसी खास कंडीशन को फुलफिल नहीं कर रहा है तो उसके लिए तो मुश्किल बनती है, लेकिन फिर भी प्रायोरिटी के आधार पे उनका नंबर आ भी सकता है। उसके लिए तरीका क्या है, हमें उन स्कूलों का चयन करना है जो एडमिशन दिलवा पाने में संभव हो पाए, उसका थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। दूरी के आधार पे पॉसिबिलिटी तभी बन पाएगी। अच्छा, डिस्टेंस फ्रॉम द स्कूल, इसकी चर्चा हमने पीछे भी किया है। नियम के अनुसार 2.5 किलोमीटर रेंज में स्कूल होना चाहिए। अगर आपके आसपास में 2.5 किलोमीटर रेंज में स्कूल है जो नियर बाई है, तो उन नज़दीक के स्कूलों का ही नाम दें ताकि वहाँ पर चांसेस बनते हैं। होता क्या है, बच्चे दूर के स्कूल में भर देते हैं, जिनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है, उसका वजह डिस्टेंस ही होता है कि उनकी दूरी 2.5 किलोमीटर से ज़्यादा हो जाती है। तो इसका भी चयन करने के वक्त ध्यान रखेंगे। अच्छा, student can fill the form dot dot school, इसका मतलब कितने स्कूल में भर सकते हैं। एक कैंडिडेट अधिक से अधिक 3 स्कूलों में भर सकता है, यानी कॉलम 1 प्रायोरिटी भरनी पड़ती है 1 2 3, तो किस पहले स्कूल जो सबसे नज़दीक है उसमें, फिर उसके बाद उससे नज़दीक में। लेकिन आप ध्यान रखिए कौन सा स्कूल, जो अधिक सेक्शन के स्कूल होंगे उसमें नंबर ऑफ सीट्स भी अधिक होंगी, तो ध्यान रखिएगा ऐसी जगह पर भरें जहाँ पर प्रायोरिटी मिल पाए, आपकी संभावना बढ़ पाए एडमिशन शॉर्टलिस्ट होने की, तो उसका ध्यान रखेंगे। 3 स्कूल में भर सकते हैं। अच्छा, where you can fill the form, कहाँ से भर सकते हैं आप, तब आपको पता ही है, बार बार मैं जिक्र किया कि ऑनलाइन फॉर्म भरना है, तो उसके लिए तरीका याद रख लेना है कि W W dot K V S online admission dot G O V dot in, इस पर जो है यहाँ पर फॉर्म भरते हैं ऑनलाइन तरीके से। इसमें जिन जिन कॉलम्स में क्या क्या भरना है उसके आधार पर हम भरेंगे। इसके बारे में विस्तार से चर्चा हम आगे करेंगे वीडियो में। तो इस तरह से मैं बताऊँ आपको कि अब इसमें करना क्या है। अब जब फॉर्म आप भर देंगे तो आपके पास डॉक्यूमेंट्स की जानकारी हो गई, क्या क्या चाहिए, सभी की ये स्कैन कॉपी इसमें लगती है, राइट है ना।
तो याद रखिए, इन तमाम पेपर्स को इकट्ठा कर लें और जैसे ही डेट स्टार्ट होता है उसी समय इसको फिल करना शुरू कर दें, क्योंकि बाद के अंत लास्ट डेट के भरोसे मत रहना है, ताकि बाद में नेटवर्क के प्रॉब्लम से भी कभी-कभी दिक्कत हो जाती है, तो चांस नहीं गंवाना है। और इसके कुछ दिनों के बाद यानी अबाउट सेवन डेज़ लगभग, यानी within fifteen days result declare होता है, और भी ऑनलाइन ड्रॉ के माध्यम से। जैसे ही आपका नाम शॉर्टलिस्ट हुआ तो आपके पास कंसर्न स्कूल से मैसेज आते हैं, तो आप अपनी सुविधा अनुसार उन स्कूलों का चयन करें। अच्छा, फीस के रिगार्डिंग एक बात और भी बतानी है कि फ़ीस के लिए जब एडमिशन प्रक्रिया पूरी हो जाती है तो आपको फ़ीस भरना पड़ता है। फ़ीस भरने के लिए आप ऑनलाइन माध्यम से भी फ़ीस जमा कर सकते हैं, यानी उसके लिए डेबिट कार्ड जो भी है, या नहीं तो प्रिंट आउट लेकर के चालान जनरेट होता है, आप भर सकते हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है। अच्छा, फ़ीस कितनी होती है? फिफ्टीन हंड्रेड क्वार्टरली, यानी पाँच सौ रुपये प्रति मंथ के हिसाब से। फ़ीस भी बहुत ही सामान्य है। यही वजह है कि लोग और इसमें बहुत ही इच्छुक होते हैं, चूँकि सामान्य आय वाले लोग। दूसरा कि पढ़ाई की गुणवत्ता भी बहुत ही बेहतरीन है। तीसरा कि आसानी से उपलब्ध है, उनका जो माध्यम है पढ़ाई का वह यूनिफॉर्म है, पूरे देश भर में एक ही जैसी शिक्षा पद्धति है, तो इसलिए थोड़ा सा लोग की प्राथमिकता होती है केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन करवाने की। अच्छा, एक बात और भी जाननी है कि कक्षा एक के बाद जो जिनके जिन अभिभावकों को मौका नहीं मिल पाया है class 1 में एडमिशन लेने के लिए, चूँकि संभावना तो वन में ही अधिक होती है, उसके बाद अगर सेकेंड थर्ड फोर्थ ऑनवर्ड्स अगर एडमिशन चाहते हैं तो आपको अलग से फॉर्म भरना पड़ेगा कि अगर वैकेंसी है, स्कूल से कंसर्न स्कूल से जानकारी लेनी पड़ेगी कि उस स्कूल में वैकेंसी है या नहीं। अगर है तो उसके लिए फॉर्म भरने पड़ेंगे। उसकी प्रक्रिया इन प्रक्रियाओं को पूरा होने के बाद ही होती है। उम्मीद करता हूँ कि मैं जिन मुद्दों को समझाने की कोशिश किया है आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। धन्यवाद।